तो आज हम बात करते हैं हमारे thyroid hormone का जो की last video में जहांपन हमने finish किया था तो thyroid hormone की हमने बाय सिंथेसिस देखि थी कि thyroid hormone formation कैसे हुआ है उसका form कैसे हो रहा है कौन-कौन से proteins और channel उसमें help कर रहे है ठीक है तो thyroid hormone जो है, mainly हमने वाद की थी कि जो important thyroid hormones है, वो कौन कौन से है, T3 and T4, ठीक है, main thyroid hormone जो होते है, वो T3 and T4 होते है, और इनका main iron होता है, जिससे ये main develop होते है, वो है आपका iodine, ओके, तो daily uptake iodine की जो daily requirement है, daily requirement है, वो approximately कितनी है, 150 microgram, 150 microgram जो की daily requirement है, iron की, ठीक है, उन में से 20% iron जो है, वो absorb होता है कहां से, thyroid gland से, और बाकी 80% जो होता है, वो absorb होता है कहां पर, कितनी में, स्वारी, Beijing होता है, प्लाजम में पर्ज़न रहता है, अपके, वो क्या है थारोड जो हमोंस है, वो में बाईडे, वो मेली ली, लेक प्लाजम में प्लाजमीं रहते हैं, और वो भी प्लाजमीं जो प्लाजमी पर्जंद होता हैं, saving the. कुछ special proteins होते हैं जिनसे यह hormone bind होते हैं उसके बाद पूरी body में circulate होते हैं तो कौन से binding proteins है जो कि इन thyroid hormone T3 & T4 से bind होते हैं उनकी बात करते हैं binding proteins कौन कौन से binding proteins है जिनसे यह bind होते हैं ठीक है एक होता है सबसे first जो किया albumin albumin, albumin जो protein है उससे maximum amount में bind होते हैं क्या आपके T3 & T4 और maximum सबसे जयदा hormone जो bind होता है वो कौन सा होता है T4 ठीक है maximum capacity जो है जो भी binding proteins है 2-3 binding proteins है उनमे अगर हम बात करें maximum capacity किसकी है bind करने की वो है albumin की ठीक है और अगर हम इसके T half की बात करें T half means half life of albumin means वह blood में कितने दिन या कितने time तकica time तकCr relate हो सकता है albumin, blood में कितने time तक तक चर्कुलेट होता है कि उसी से पता पड़ता है कि आपकी T4 की भी कितनी क्यापई से अपकी T4 की कितनी हाफ लाइफ हो सकती है क्योंकि जितने तक अल्बूमें रोटेट हो बॉट पर ब्लट के अंदर उतने तक T4 से कनेक्ट होगा और जब हमें T4 की नीड है तो वह उसके साथ में डिटेच होगा और जहां पर भी उसको यूज करना हो यहां पर यूज हो सकता है तो ती हाफ जो होता है आपके अल्बूमें का होता है अप्रोक्सिमेटली 13 देज मीस एक एलबूमेंट्रोटींज ब्लट के अंदर 13 देज तक सकता है टिजक्ते lifecycle binding प्रोटीमर थेयुरह द्मओक्सिन बानीख प्रोटीण थेयुरह को सीड़ पाइण पायर को सोटाइव उसके लार्ज्प्यश्ट के पाशलमेंटी होग टिए थर्ड जो होता है, albumin, thyroxine binding protein and trans-thiretin, trans-thiretin, ठीक है, ये तीन binding proteins हैं, जिन से T3 and T4 hormone bind होते हैं, ठीक है, अगर हम बात करें कि maximum capacity किसकी है, bind होने की, albumin, largest affinity क्या है, maximum affinity किसकी है, ये तीबीप, affinity क्या होता है, affinity means ये होता है, कि जैसे, suppose करो, albumin भी present है, and TBP भी present है, means thyroxine binding protein, दोनों present है, और T4 और T3 दोनों hormone release में, थारोडलेंड से, उनको bind होना है, तो bind का means होता है, कि वो सबसे पहले किस protein के साथ bind होना पसंद करेंगे, means कौन सा ऐसा protein है, जिसकी largest affinity, जो उनको largestly attract कर सकता है, वो कौन सा है, thyroxine binding protein, जिसकी largest affinity है, अगर T3 और T4 दोनों hormone release होते हैं, थारोडलेंड से, तो वो firstly prefer करते है, thyroxine binding protein के साथ में, bind होने के लिए, उसके बाद अगर thyroxine binding protein available नहीं है, तो वो albumin के पास जाता है, लेकिन largest affinity जो होती है, वो किसकी होती है, thyroxine binding protein की, maximum capacity किसकी है, albumin की, क्योंकि albumin जो है, blood के अंदर largest quantity में present होते हैं, ठीक है, अब हम बात करें कि कौन सी ऐसी situations है, जिसमें binding proteins बर सकते हैं, और कौन सी situation है, जिसमे binding protein कम हो सकते हैं, तो ऐसी कौन सी situation है, जिसमे binding protein कम हो सकते हैं, ठीक है, वो सभी females जो कि estrogen का use करते हैं, estrogen pills या estrogen like oral contraceptive pills का जो use करती है, उनके अंदर binding proteins की capacity बढ़ जाती है, और जैसे जैसे binding protein की capacity बढ़ जाएगी, तो T3 और T4 जो है, वो जादा binding होने start कर देगा, एक ही जहां से याद रखो, कि T3 और T4, जो है maximum 99% जब भी release होता है, thyroid gland से वो bind हो जाता है, 99% hormone जो होता है, T3 और T4 वो bind हो जाता है, जो 99% है, यह functionable नहीं होता, वो binding state में होता, और binding state में कभी भी hormone function नहीं कर सकता है, तो जब भी आप estrogen pills का use करते है, oral contraceptive और estrogen जो pills होती है, उनका जब भी use होता है, तो binding protein capacity बढ़ जाती है, और जब भी binding proteins बढ़ जाएगे, तो वो maximum 99% है, 99.5% तक चला जाएगा, free जो hormone है, उनके levels कम हो जाएगे, ठीक है, estrogen pills या oral contraceptive pills और pregnancy की time बर, ठीक है, यह तो conditions हैं जिनमे, estrogen जिनमे increase होता है कि इसका binding protein capacity, अगर हम बात करें कि यह सी कुण से situation से इसमें binding protein capacity कम होती है, वो हैं आपके glucocorticoids, and androgens, okay, इन दोनों situations में, glucocorticoids का use करने में और androgens का use करने में, या androgens की, अगर androgens increase हो जाएगे body में तो binding protein वो भी कम हो जाएगे, ठीक है, तो इन दोनों situations में binding protein की जो value हो कम हो जाएगे, और जितने कम value होगी, उतना जदा क्या होगा, free state में आपका T3 & T4 circulate होगा, अब T3 & T4 means binding protein तो ठीक है, आपने बात के लिए binding protein जो है, वो bind करता किसको thyroid hormone को, बट उसका bind करने का function क्या है, जो binding protein है, उनका function क्या है, ठीक है, binding protein के maintain function होता है, यह क्या करता है, जो hormone T3 & T4 उसकी viability को increase करता है, ठीक है, maintain करता है क्या, वो viability, second, यह क्या करता है, increase कर देता है chances, इंक्रीज करता है chances, एक्षन के, लिए hormone action के chances को increase करता है, और यह decrease करता है क्या, clearance को, means, जब तक T3 hormone bind है, T3 & T4 hormone bind होता है, binding protein से, तब तक हो viable state में, ठीक है, जैसे ही वो, means, उतने 10 तक हो viable होता है, like albumin के, हमने क्या बात कर देता है, T5 capacity कि नहीं है, उसकी T5 capacity होती 13 days तत, means, अगर T3 & T4 को release कर रहा है, और वो albumin तक, albumin पर bind हो रहा है, means, वो work कर सकते हैं कब तक 13 to 14 days तक वो work कर सकते हैं, इसलिए उनकी viability क्या होती, increase जाती, अगर वो viable नहीं होगे, अगर वो free state में होगे, तो free state में क्या होता T3 & T4, जैसे हो cell के पास जाएंगे, action करेंगे, और वो complete हो जाएंगे, finish हो जाएंगे, लेकिन अगर वो protein के साथ bind होंगे, तो उनकी viability increase हो जाएगे, जैकिन उनके chances of action भी increase हो जाएंगे, अगर एक बार thyroid hormone release, thyroid gland release करा thyroid hormone को, और जो भी function उसको करना है, उसने वो function पूरा कर लिया, तो उसके बाद उसकी next function करने के लिए thyroid gland को more hormones को secret करना पड़ेगा, लेकिन अगर वो protein से bind हो जाएंगे, तो उनके action करने के chances बढ़ जाते हैं, क्योंकि already hormone जो है, वो blood के अंदर present है, third clearance, hormone जब भी release होता है, तो उसको जो function करना वो functions करते हैं, ठीक है, उसके बाद उनका clearance होता है, body से वो waste products में या फिर body में वो destroy होना start हो जाते हैं, लेकिन जब तक वो protein के साथ bind है, तब तक वो destroy नहीं हो सकते हैं, जब भी उनका use होगा, तब उनका use होगा, तब उनका use होग action करते हैं, और उनका अबाद उनका clear कर दे जाता है, body से उनको excrete कर जाता है, लेकिन अगर protein के साथ bind है, तो उनके clearance capacity जो हो कम हो जाती है, वो more time तक body के अंदर present रह सकते हैं, ठीक है, तो यह कुछ special function है, जो कि binding, capacity binding proteins पर depend करता है, binding proteins कर करते हैं, viability को increase करते हैं, वो clearance को decrease करते actions के, कौन-कौन से binding proteins है, albumin, trans-thyroxin binding proteins, maximum capacity की होती है, albumin की, maximum affinity की होती है, trans-thyroxin binding protein, और thyroxin binding globulin, ठीक है, किन-किन conditions में increase हो सकता है, किन-किन condition में decrease हो सकता है, तो next हम बात करते हैं, T3 and T4, जो कि main hormones है, thyroid gland के, ठीक है, इनके हम कुछ differences के, कि बात करते हैं, कि इन में क्या-क्या differences है, कौन सा more active hormone है, और कौन सा less active hormone है, ठीक है, तो हम कुछ special characteristics की बात करते हैं, जिनकी basis में हम difference करेंगे T3 and T4 को, सबसे पहले half life, means कौन कितने time तक viable रहता है, blood के अंदर और circulation के अंदर, binding capacity, कौन किसके साथ जाधा bind करता है, colloid, means colloid के अ hormone more potent होता है, action, किसका action fast है, किसका action slow है, और binding to the nuclear receptors, क्योंकि thyroid hormone जो है, अकेले ऐसा hormone है, किस से bind होता है, nuclear receptors, तरते बाले बात करते हैं, half life की, half life जो है, वो T4 की बात long होती है, approximately 6 days, means अगर ये blood के अंदर circulate होगा, तो 6 days तक viable है, free thyroid, free T4, free T4, which is blood के अंदर 6 days तक viable होता है, अग thyroxybinding protein, उसकी भी half life जोती हो, approximately 5 to 6 days के आफ़ा सी, means इसकी जो half life हो, approximately 6 days, उन्हीं, अगर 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 फ्री T3 की बात करें, तो इसकी half life जोती हो, 3 days तक होती है, लेकिन अगर ये albumin के साथ बात है, इसकी maximum binding capacity किसके साथ है, अगर ये albumin के साथ बात है, तो 13 days तक लेकिन free अगर हम बात करें तो किते time किते time कर वाइबल है only 3 day colloid concentration के बात करें magnesium binding capacity हम ने एकली magnesium binding T4 किसे होता है TBP से means T3 binding protein हो वही T3 किसे bind होता है albumin से इन colloid के अगर बात करें तो colloid हमने बात की थी colloid जो उसका formation कापर होता है active phase means active part मैं जो आपका like apical part sorry not active part apical part apical part में maximum colloid का formation होता colloid किया है जिसमें T3, T4, thyroglobalin, MIT and DIT ये सारा formation percent परजन रता है ये कि small vacuels के form नाम क्या बोलते है colloid तो colloid में maximum concentration जो होती है किसकी होती है T4 की approximately कितना 25% तो ही अगर हम T3 की बात करें उसका concentration जो है वो colloid के अंदर बहुत करम होता है 7% potency की बात करें potency means कौन सा हर्मोन कितने potent है potent means उसका action कितना like कितना कितना powerful action है उसे हम बोलते है potency अगर कोई भी cell को कोई action करना है वही पर T3 और T4 दोनों जाके regulate करने तो कौन सा हर्मोन उसी action को सबसे ज्यादा powerfully follow कर सकता है तो potency वही चीज़ चेक करती है T4 हर्मोन की जो potency होती है less होती है अगर हम बात करें T3 हर्मोन की उसकी potency बहुत fast होती है बहुत high होती है means 3 to 5 times higher potency होती है किससे T4 हर्मोन से अगर हम action की बात करें तो T4 हर्मोन जोए उसका action जोए बहुत slow action है वह slow acting hormone है अगर उसको कोई action करना है तो वह बहुत time लगाएगा उस action को regulate करने में वही अगर हम T3 की बात करें तो इसका action जोए बहुत rapid action है binding capacity की बात करें तो binding capacity nuclear receptors के सब बाइंड होता है T4 हर्मोन जोए बहुत less bind होते है वही अगर हम T3 की बात करें वह बहुत more bound होते है इसलिए T4 जोए वो circulation में बहुत जादा होता है लेकिन active form जो होता है thyroid hormone का वो कौन सा है T3 hormone अगर हम T4 हर्मोन की बात करें तो T4 hormone जो है वो क्या है? एक टाइब का pro hormone है pro hormone T3 का means T3 जो है maximum active form है T3 ही maximum functions करता है T4 hormone जो है वो pro hormone है pro hormone means जब भी T3 hormone finish हो जाएगा जब भी T3 hormone complete हो जाएगा या destroy हो जाएगा या उसके functions complete हो जाएगे लेकिन body को फिर भी नीड़े कोई ना कोई action करने की तो T4 hormone क्या होगा T3 hormone में convert होगा ताकि वो जो और functions जो उसको और follow करने उनको regulate कर सके इसलिए आमने T4 hormone को क्या बोला? pro hormone means वो hormone जो T4 hormone हो जो convert हो सकता है किसमे T3 hormone में और extra functions को regulate करने के लिए इसलिए T4 hormone को क्या बोलते हैं? pro hormone maximum capacity की इसकी present होती ही पूरे blood के लिए T4 hormone के लिएकिन active state में कौन present होता है? T3 hormone और ये इसकी important table है important है, बहुत important अब हमात करते हैं कुछ regulations की regulations में सबसे पहला जो regulation होता है तो ये जाएगा वह कौन सा? T.R.H. T.R.H. का मिस होता thairo thairo trapin releasing hormone thairo trapin releasing hormone जो है thairo trapin releasing hormone जो हो release होता है कहां से? hypothelemans से ये टाइप का releasing factor है जो कि hypothelemans release करता है और वह releasing factor जो हो कहां पर जाके present होता है कहां पर जाके regulate होता है? pituitary gland में और इसके बाद pituitary gland इसके हिसाब से action लेती है इसका main function क्या है? main function है release करना तो ये ये जाएगा कहां उपर? pituitary gland के पास और pituitary gland को ये direct करेगा एक special अलग type के hormone को release करने में उसकां क्या बोलते हैं? T.S.H. thyroid stimulating hormone thyroid stimulating hormone thyroid means thyroid gland को stimulate करेगा ये hormone कहां से release होगा? pituitary gland से और ये क्या काम करेगा? यो thyroid gland है उसको ये stimulate करेगा उसका function क्या है? उसको ये stimulate करेगा ये hormone होता है वो two sub unit से मिना होता है alpha and beta और इसका structure जाए वो दूसरे hormone के साथ में similar है like glutinizing hormone and FSH hormone उनसे इसका structure जाए बहुत similar होता है अगर हम इसकी serum concentration की बात करें means ये कितना present होता है हमारे serum level पे, blood level पे तो 0.3 to 4.5 micro international unit per liter इस concentration में ये blood के अंदर present है और अगर हम इसकी T half की बात करें means इसकी half life कितने होती इसकी एक बार ये पिट्योटे क्लाइन से release होता है तो ये कितने टाइम तक blood के अंदर circulator कपता है that is 60 minutes 1 hour इसकी half life होती 1 hour बात ये destroy हो जाता है या finish हो जाता है ठीक है अगर हम बात करें इसकी ये function कैसे करता है हमने बात के लिए thyroid hormone जो होते हैं whole hormone का function increase होता है ठीक है TSH के functions क्या क्या है TSH के functions क्या क्या है TSH के भाач सारे function होता है ठीक है सबसे पहला function ये thyroid hormone के synthesis को increase करता है ठीक है TSH के main काम है thyroid gland को stimulate करना अगर thyroid gland stimulate होगी, तो catalyze होगा, क्या synthesis होगा, thyroid hormone, तो जितना ज्यादा TSH, उतना ज्यादा thyroid hormone का synthesis, तो ये क्या करता है, thyroid hormone के synthesis को increase करता है, second, ये increase करता है क्या, iodide trapping, iodide trapping क्या होता है, last video मैं बात किती कि, जो sodium और iodide, जो sympooter है, उनका main function क्या होता है, क्यों, iodine को concentrate करते हैं, condense करते हैं, उसके बाद वो store करते हैं, हमारे thyroid follicles के अंदर, और कितने time करते हैं, approximately 20-40 time, वो condense करते हैं, ठीक है, तकि बहुत large amount का iodine, बहुत small place में, बहुत small follicles में हमारे thyroid gland में store हो सके, और बहुत large amount का iodine को जम बहुत small amount में store करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, iodide trapping, हम बहुत सारे iodide को क्या कर रहे हैं, बांध रहे हैं, बांध रहे हमारे काँ पर thyroid follicles के इंदर, इसलिए जितना गदा TSH होता है, उतना गदा हम आयोडाइट की trapping कर सकता है, और इनके में क्या functions है, यह increase करता है किसका thyroglobaline के synthesis को में भी increase करता है, thyroglobaline क्या होता है, thyroglobaline glycoprotein है, जो की bind होगा किस से, iodine से, उसके बाद हमारे formation होगा किसका hormones का, T3 and T4 hormones का, तो thyroglobaline के synthesis में भी यह, thyroglobaline का synthesis भी यह fast करता है, फूर्थ, यह colloid का endocytosis करता है, colloid के endocytosis में भी इसका main role है, हमने बात की थी कि cell के बाहर की तरफ आपके colloid का formation होता है, यह जो part इसका हम क्या बोलते है, apical part, और apical part में colloid के जितने भी hormones हैं, like T3, T4, MIT, DIT, यह functionable नहीं है, उनको function करने के लिए क्लिए क्लिए cell के अंदर enter करना पड़ता है, और cell के जब भी यह एंदर enter करते हैं, उसमें कौन सा process से enter करते हैं, endocytosis से, और endocytosis में जो hormone help करता है, उसको क्या बोलते हैं, TSH, और जो protein से enter होते हैं, जिस channel से enter होते हैं, उसका नाम के Megalyn, ठीक है, एक special relation यह है कि cold situations में, और hot situation में, means warm situation में, cold situation में TSH का secretion है, यह TSH level का secretion में वो बढ़ जाता है, वहीं अगर hot situation और warm situation बात करें, उनका secretion कम हो जाता है, तो यह कुछ specific features हैं TSH के, TSH क्या करता है, थारोड होर्मन के synthesis को increase करता है, iodide के trapping को increase करता है, thyroglobin के synthesis को increase करता है, colloid के endocytosis में help करता है, और cold situation में TSH का synthesis बढ़ जाएगा, वहीं hot और warm situation में, TSH का secretion कम हो जाएगा, यह है regulation किसका TSH का, TRH के मने बात करें, TRH कहां से release होता है, hypodalemase से, TSH कहां release होता है आपके pituitary glands, तो अब हम बात करते हैं functions की, thyroid hormone के कौन-कौन से functions होता है, सबसे बात करें thyroid hormone, mainly increase करता है क्या, based cell metabolic rate, BMR को यह increase करता है, based cell metabolic rate क्या होती है, जो कि हमारी metabolic capacity होती है, हमारी body की metabolic capacity होती है, जितने भी enzyme reactions हमारी body के इंदर जो चल रही है, like digestion में, absorption में, उन सब की metabolic capacity को, उन सब की rating capacity को increase करता है, तो thyroid hormone का main function क्या होता है, यह basal metabolic rate को increase करता है, second, thyroid hormone जाए, thyroid hormone जाए, major, ketabolic hormone है, ketabolic hormone मेंज क्या होता है, यह हर चीज का breakdown करता है, सबसे मेले बात करते हैं, carbs की, means carbohydrates, carbohydrates, carbohydrates की situation में, यह mainly catabolic hormone है, means, यह increase करेगा किसको, glycolysis को, जिससे क्या होगा, glucose का formation होगा, यह increase करेगा, gluconeogenesis को, sorry, यह enhance करता है glycolysis, means glycolysis को तोरने में enhance करता है, यह enhance करेगा किसको, gluconeogenesis को, यह increase होगा, glucose concentration, यह glucose के uptake को भी, increase कर देगा, यह major catabolic hormone होता है, यह major catabolic hormone होता है, major, main products होते हैं, उनको तोरता है, minor products हैं, उनका यह formation करता है, glucose, lipids होग हमारे fat के store, हमें क्या चीए, free fatty acid तो उनको भी तोरने का काम करता है, तो यह क्या है major catabolic hormone है, यह हर चीज को breakdown करने का काम करेगा, secondly हम बात करें, like lipids की, तो lipids में भी क्या कहेगा, यह increase करेगा, lipolysis, यह lipolysis की activity को भी increase करतेगा, वहीं अगर हम बात करें, proteins की, तो यह proteins की breakdown में, साथ-साथ वही proteins की synthesis में भी help करता है, ठीक है, प्रोटीन का breakdown भी करेगा, और बहुत सारे amino acid का formation करेगा, वही new proteins का formation भी करेगा, बात करेंगर हम vitamins की, तो vitamins का absorption जो है, वह increase हो जाएगा, ठीक है, तो thyroid hormone का main function जोता है, वह क्या होता है, BMR, और यह major catabolic hormone होता है, यह mainly major polypeptides है, major large molecules है, उनका breakdown करके, small molecules में convert करता है, major carbs उनको तोड़के किस में convert करें, minor carbs, minor carbs क्या होता है, glucose, lipids को तोड़के, free fatty acids में convert करता है, प्रोटीन का breakdown भी करता है, साथ साथ में new proteins का synthesis भी करता है, vitamins का absorption, increase कर देता है, अगर हम इसी hormone की बात थरे, like, like, oxygen consumption level पर, BMR में क्या बात करते है, कि कौन-कौन से ऐसे body parts है, जिनकी oxygen consumption की activity बढ़ जाती है, like, अगर किसी भी organ या किसी भी cell या किसी भी tissue को work करना है, तो उसको जादा ऐसा जादा oxygen हो, जादा-जादा energy की जरूते है, और BMR में क्या होता है, हम BMR में यह ही चेक करते हैं कि कौन से organ या कौन सी cell की oxygen consumption capacity की बढ़ जादा होगी है, BMR is dietally proportional to oxygen consumption, अगर किसी भी organ की oxygen consumption capacity जादा होगी, उस organ या उस cell की BMR rate जोगी बहुत जादा होगी, तो thyroid hormone जोए वो सारे organs पर effect डालता है, लेकिन स्रीफ कुछ ऐसे places हैं जहाँ पर thyroid hormone का functions, like, उनके जो function में वो कोई relate नहीं करते हैं, वो जो places हैं वहाँ पर thyroid hormone जोए वो regulate नहीं कर सकता है, उन places का नाम क्या है? Lustan, ठीक है, यह निमवानिक है, याद करने के लिए कि वो असी कौन सी places हैं जहाँ पर oxygen consumption नहीं होता है, यह बहुत minor quantity होता है, जहाँ पर basal metabolic rate normal होती हो, तो वहाँ पर thyroid gland जोगो अपना function नहीं कर सकता है, L for lymph nodes, U for uterus, okay, lymph node uterus, S for spleen, lymph nodes, uterus, spleen, testis, T for testis, and AN for anterior pituitary, ठीक है, तो यह कुछ ऐसी places है जहाँ पर oxygen consumption नॉर्मल रहता है, या फिर यह ऐसी places है जहाँ पर thyroid hormone का कोई function नहीं होता है, पूरी body में जितनी places है वहाँ पर thyroid hormone का जो action है वो हमेशा direct होता है, except one place, वो है heart, heart पर कभी भी thyroid hormone का reaction में वो direct नहीं होता है, वो indirectly होता है, वो क्या करता है, thyroid hormone जो है, वो heart, वो heart से related cataculumize को increase करते है, और वो cataculumize directly act करते है कि इस पर heart पर, जिसकी वज़े से हमें heart में increases chances है, like heart rate increase होती, stroke volume increase होता है, cardiac output increase होता है, जब भी thyroid hormone increase होते है, heart rate, cardiac output, stroke volume में सब increase होता है, लेकिन वो directly increase होता है, thyroid hormone किसको synthesis करता साता पहले, cataculumize कर वो cataculumize act करते है किस पर heart पर, जिसकी वज़े से हमें सारे किसारी चीज़ें increase होती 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 है, तो यह कुछ functions है thyroid gland के, thyroid gland mainly क्या है BMR, main most important function जो हो कहा है, यह basal metabolic rate को regulate करता है, second, यह major catabolic hormones है, यह major, बड़े-बड़े, large molecules होते होते हैं, convert करता है, उंको breakdown करता है किसमें, small molecules, carbs को तो औरता है, glucose को, lipids को तो औरता है, free fatty acids में, protein का breakdown करता है, amino acids, vitamins के absorption का increase करता है, हर्ट पर यह directly effect नहीं करता है and directly effect करता है सबसे पहले catacolomides को synthesis करेगा और वो catacolomides directly effect करेंगे हर्ट पर जिससे आपको cardiac output, stroke volume और heart rate यह सब increase होता हुआ दिखेगा तो यह है आपका thyroid hormone Thank you